असलोलेकूम, मैं हूँ आपकी डाइटीशिन हीना फरीदी और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल हीना हेल्प आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए चार ऐसे सिरप लेकर आई हूँ जो आपके पीरट्स को भी रेगुलर करते हैं और आपके प्रेगनेंसी कमसीव करने के चांसस को भी बढ़ाते हैं यह सिरप इतने ज़ादा मैजिकल है कि इसको यूज करके लोग सिरफ एक महीने के अंदर ही प्रेगनेंट होते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो कर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भुले आप लोगों के लिए हम इतनी महीनत करते हैं तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है लाइक कर लीजे वीडियो को और पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजे अगर आप बहुत साल से ट्राइ कर रहे हैं कंसीव करने के लिए आपके पीरेट्स इर्रेगुलर है, टाइम पे अंडा नी बन रहा है, हॉर्मोन काफी ज़दा इंबालेंस है, वेट तेजी से गेन हो रहा है, कंसीव नहीं कर पा रहे है आप, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम इर्रेगुलर पीरेड अंडे नहीं बनना, इसमें हमें डॉक्टर्स काफी एक्सपेंसिव ट्रेट्मेंट देते हैं, अंडे बनाने की मेडिसन देते हैं, अंडा फोरने के लिए इंजेक्शन देते हैं, वेट कम करने के लिए बोलते हैं, तो वेट कम जल्दी होता नहीं ह थाइरोड और PCOD patient है, इनके अंदर वेट जल्दी गिरता नहीं है, तो परेशान रहते हैं वेट लॉस करने के लिए, क्योंकि इसकी वज़े से उनकी जो दूसरी problem है, वो effect होती है, fertility, conceive नहीं कर पाते हैं, सिरफ बताने वाली हूँ, यह आपके insulin को कम करता है, PCOD की problem है, वो ठी करता है, periods को regularize करता है, ovulation करने में मदद करता है, प्लस weight को भी manage करने में मदद करता है, अगर आप बहुत सारे expensive treatment लेके ठक गए हैं, तो यह सिरफ को जरूर ट्राइ करिए, यह सिरफ मेली female की health को देखकर बनाया गया है, ताकि आपकी health अच्छी रहे, आप ovulation time पे हो आपका periods भी time पे आए, यह सारी चीज़े जब fix हो जाएंगी, तो आपको conceive भी हो जाएगा, सबसे पहली जो syrup है, वो है M2 Tom syrup, बहुत famous syrup है, चरक company की आती है, मैं यहाँ पे कोई promotion नहीं कर रही हो, सारे syrup मैं अपने personal experience से बता रही हूँ, patients को मैं यह दे चुकी हो, बहुत अच्छे results म ले है, PCOD patient उसे 1 month नहीं conceive कर लेते है, यह सिरपs यूज़ करके, तो M2 Tom syrup आपको लेना कैसे है, सारी ही सिरप का मैं dosage आपको last में बताऊंगी, क्योंकि सारी सिरप का एक ही dosage है, M2 Tom syrup आपको full month लेना होता है, और यह सिरप आपकी periods को regular करती है, insulin को कम करती है, अगर आपकी ut balance रहेंगे, तब का weight जादा नहीं बढ़ेगा, stable रहेगा, second syrup है अशोकारिस सिरप, अशोकारिस सिरप का भी यही काम है, यह female health को promote करती है, periods को regularize करती है, evolution करने में मदद करती है, third syrup है इव केर सिरप, इव केर सिरप का भी यही काम है, यह आपके menses को regular करती है, जो main जड़ ह है, वो है menses, period irregular है, उससे सारा सिस्टम विगर जाता है, period नहीं आ रहे, अंडानी बन रहे है, pregnancy नहीं रुक रहे है, hormone imbalance हो रहे है, PCODE प्राब्लम हो रहे है, weight gain हो रहे है, यह सारी चीज़े period irregular होने से होता है, तो यह सिरप आपके period को ही fix करता है, जिससे आपकी दूसरी problem solve ह हो जाती है, ओच सिरप है, दो चोटियो वाली सिरप, इसका भी ना मशो का सिरप ही है, यह शुकर सिरप, बट यह ज़्यादा famous है, दो चोटियो वाली सिरप से, आप किसलिए मैं image share कर रही हूँ, यह image देखके आप मंगा सकते हैं, आपको यह online stores पे भी मिल जाएगा, और medical अब लेना कैसे है, सारी सिरप का एक ही डोसिज है, वन टीजपून, वन कब नॉर्मल लुकवम वाटर के अंदर, हल्की गुनगुने पानी में mix करना हैं, आपको एक बड़ा चमच, आफ्टर ब्रेक्फस्ट और आफ्टर डिनर लेना है, फुल मन के लिए, आपको बीच मे को पीरड आया है, और दो जून को आपका पीरड नहीं आयम में सो गया, तो आप ये सिरप को बंद कर देंगे, और एक हफते के बाद प्रेग्नेंसी टेस्ट कर लेंगे, अगर आप टीनेज गर हैं, तो आप ये सिरप कंटीनू तीन से चार महीना यूज़ कर सकते हैं, इस की वाज़े से, अगर उनको PCOD का प्रॉब्लम में होर्मन इंबालेंस है, वो फिर से आ जाता है, एट लिस्ट तीन महीना फॉलो करिए, तीन महीना लीज़े, ताकि ये जड़ से खत्रम हुझे, बेवी प्लानिंग कर रहे हैं, तो पीरड में सोने के बाद छोड़ दीजे, एक हफते बाद प्रेग्नेंसी टेस्ट कर लीजे, दीरे दीरे आपका साइकल रेगुलर हो जाएगा और आप कंसीब भी कर जाओगे इसी में, बहुत ही अच्छी सिरप से सारी, बहुत ही अफॉरडेबल रेट में, हंडेर हंडेर रुपीज की सिरप मिल जाती है, ले कंसल्टिशन जाते हैं, बहुत सा लोगे शादी को कंसीब नहीं हो पा रहा है, आप 30 या 35 प्लस है, 40 प्लस है, डॉक्टर ने आई विफ का रेकमेंड किया है आपको, आप नाच्रल प्रेग्नेंट होना चाते हैं, किसी भी तरह के इनफर्टिलिटी, केस के लिए आप अपाइबंट, हमारे वाट्सक के DP पर भी सारी डीटेल्स लिखी है, अपाइबंट फी से लेके प्रॉसेजर की सारी डीटेल्स हमने DP पर ही लिखके लगाई है, आप मुंबई में ही रहते हैं, तो अंधेरी वैस्ट में हमारा क्लेनिक आप आके भी विजट कर सकते हैं, औ और अगर आप किसी अदर सिटी या अदर स्टेट से हैं तो घबरानी की कोई बात नहीं है आप ओनलाइन भी कंसर्ट कर सकते क्योंकि 70-80% पेशन्ट हमारे ओनलाइन ही कंसर्ट करते हैं मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स वीडियो में अनदर न्यू टॉपिक के साथ